Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बहुत ही प्यारे प्यारे से दो आइडिया शेयर करने वाली हूँ जो कि हर किसी लेडीज़ के, गर्ल्स के या चाहे कोई भी हो, हर किसी के काम में आने वाले हैं। तो देखिए, मैंने इसको प्लास्टिक बोरी के साथ में कपड़ों को अटैच कर लिया ऊपर नीचे लगा के। इसकी जो लंबाई है वो 20 इंच की है, चौड़ाई इसकी 13 इंच की है। इसी के नाप के मैंने दो पीस लिए हैं तेरह बाई बीस इंच के। आप इसे छोटा या बड़ा भी कर सकते हो। और एक और पीस लिया है मैंने, चौड़ाई इसके बराबर है, मतलब कि बीस इंच की। और इसकी जो लंबाई है यहाँ से दस इंच की है, दस बाई बीस इंच का ये वाला पीस है और थोड़ा सा कम है, पर केवल पौने दस इंच करीब होगा। अब देखिए, इसको हम नापेंगे यहाँ से, क्योंकि हमें इसकी साइड की पट्टी भी चाहिए, इसीलिए। अब देखिए, तीन हिस्सों में हमने इसको नापा, पैंतालीस इंच हो रहा है, क्योंकि एक हिस्से के लिए तो हमने पहले ही कट कर ली है पट्टी, जो अभी दिखाई थी दस पौने दस इंच चौड़ी। और ये देखिए, सवा नौ इंच चौड़ी ये वाली पट्टी ली है और इसकी लंबाई हमें पैंतालीस इंच चाहिए वैसे तो, लेकिन मैंने ये थोड़ी सी ज़्यादा ले ली है, जितनी भी होगी एक्स्ट्रा वो कट हो जाएगी। तो देखिए, पैंतालीस इंच यहाँ पे बैठ रहा है ये, लेकिन ये और भी ज़्यादा है तो इसको मैं बाद में कट कर लूँगी। जितना कपड़ा था उस हिसाब से मैंने इसको ले लिया था। फिर और इस पट्टी को यहाँ से हम बड़ी वाली जो पट्टी थी हमारी, उसको हम इस तरीके से जॉइंट कर देंगे, चौड़ी वाली पट्टी और पतली वाली पट्टी में, जो सवा पौने दस इंच की थी और जो सवा नौ इंच की थी, उसको हमने इस तरीके से आपस में जॉइंट कर दिया। अब हम यहाँ से इसको जो बड़ा वाला पीस है एक, उसको लेंगे और इस तरीके से इसको अटैच करेंगे। तो एक तरफ से तो हमने इस पट्टी को बराबर रखा है, जो बड़ा वाला और छोटा वाला पीस है आधा इंच का सा हमने ऊपर से इसलिए छोटा रखा है क्योंकि वहां पर चैन आ जाएगी, इसीलिए आधा इंच हमने जो हिस्सा कम रखा है उस हिस्से में तो आधा इंच की चैन आ जाएगी। <clears throat> अब देखिए, दो इंच का सा छोड़ते हुए मैंने दो इंच का सा ही उधर से छोड़ा ताकि हम जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर दें। और देखिए, यहाँ से मैं निशान लगा लूँगी बराबर, पहले निशान लगाने के बाद में अब <clears throat> इसे इस तरीके से फोल्ड करूंगी। अब जो भी एक्स्ट्रा होगा इसमें से वो उसको मैं कट कर दूंगी। तो पहले से भी आप इसे कर सकते हो, लेकिन पहले से अगर आप कर दोगे तो आपको डाउट रहता है कि छोटा ना पड़ जाए या बड़ा ना रह जाए, तो इसीलिए फिर आप बाद में भी कर सकते हो, पहले भी कर सकते हो, ये नहीं है कि बाद में ही करो या पहले ही करो। अब इसको हम इस तरीके से आपस में जॉइंट कर देंगे कट करने के बाद में। तो ये देखिए, बराबर नापते हुए मैंने कट कर दिया। अब जो बाकी का हिस्सा है उसमें भी हम पाइपिंग लगा देंगे और सिलाई लगा देंगे साथ में। तो इस तरीके से एक तरफ का हमारा हिस्सा हो चुका है रेडी, नीचे वाला। तो नीचे वाले हिस्से में हमने इसको पट्टी को लगा दिया, जो चौड़ी वाली पट्टी थी साइड की और पतली वाली पट्टी थी उसको जॉइंट करके और इसमें पूरे में जॉइंट कर दिया। तो इस तरीके से हमने फिनिशिंग देते हुए पाइपिंग को भी फोल्ड करके लगा दिया। अब चलिए ऊपर वाले हिस्से को भी हम करेंगे, लेकिन उससे पहले हम जिप को लेंगे। अब जिप को देखिए पीछे वाले हिस्से से हमें छोड़ देना है। तो देखिए यहाँ से हमने आधा इंच करीब सिलाई के लिए छोड़ दिया था, एक एक इंच करीब। और इस तरीके से हम जिप को यहाँ पे अटैच कर देंगे यहाँ तक। तो पीछे वाले हिस्से को केवल रहने देंगे, जो हमने सवा दस इंच वाली पट्टी ली थी, उस सॉरी पौने दस इंच वाली पट्टी ली थी, उसको हमें छोड़ते हुए जो आगे वाली लंबी वाली पट्टी है पैंतालीस इंच वाले, उस पर हमें पूरे पे इसको चैन को लगा देना है। तो देखिए यहाँ तक मैंने इसको चैन को लगा दिया है। अब ये जो पीछे वाला हिस्सा और आगे वाला हिस्सा हमारा बिल्कुल बराबर हो जाएगा। अगर आपका थोड़ा बहुत छोटा या बड़ा हो तो आप चुन्नट डाल दीजिए हल्की सी, तो एडजस्ट हो जाएगा। अगर हो तो, नहीं तो वैसे तो नहीं होगा क्योंकि हमने केवल आधा इंच इसमें रखा था। अब देखिए इसमें हमें रनर डाल देने हैं, तो मैं इसमें दो रनर डालूँगी, एक इधर से और एक उधर से, ताकि अगर एक ख़राब भी हो जाए, क्योंकि बड़े बैगों में ना हमेशा हमें दो तीन रनर डालने चाहिए, कम से कम दो तो हमें डालने चाहिए, क्योंकि बड़े बैगों का क्या होता है कि जल्दी से रनर जो है ख़राब हो जाता है, क्योंकि उसमें बहुत ही ज़्यादा लोड हो जाता है, इसीलिए। अब देखिए एक तरफ से मैंने इसमें रनर डाल दिया और इस इधर से हम इसको सिल देंगे सीधा, तो ये बराबर हो आ गई है, देख सकते हो आप, बिल्कुल बराबर आ गई है। हल्की सी इसमें बड़ा हिस्सा हो रहा है, जो हमने चैन लगाई है वो वाला ही बड़ा हो गया है, हल्का सा हुआ है, ज़्यादा नहीं। तो वहीं की वहीं मैंने चुन्नट डाली हल्की सी और सेट बराबर मतलब कर दिया। तो देखिए इस तरीके से आपको ये बराबर कर देना है बिल्कुल। अब सेम तरीके से आपको दूसरे वाले हिस्से को भी बराबर रखते हुए सिलाई लगा देनी है रनर डालते हुए। अब अब हम इसको देखिए ऊपर वाले हिस्से को पकड़ेंगे। ऊपर वाले हिस्से में अगर आप पाइपिंग लगाना चाहो तो ऊपर से ही सिलाई लगाना, अगर आप पाइपिंग नहीं लगाना चाहते हो तो अंदर से उल्टा करके सिलाई लगाना। तो देखिए पहले मैंने इसको हाल पिन से सेट किया हुआ है ताकि इसमें कोई भी मतलब टेढ़ा मेढ़ा ना हो जाए पार्ट, इसीलिए आपको पहले ही आलपिन से सेट कर लेना है, और नहीं तो जो आपका पार्ट है ना वो टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, इधर उल्टा सीधा हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से इसमें मैं चारों तरफ पाइपिंग लगाते हुए इसको सिलाई लगा दूंगी चारों तरफ से, तो ये बिल्कुल फिनिशिंग हो जाएगा। क्योंकि आपको पहले इसमें निशान वगैरह लगाने हैं, जब जाके आपको इसमें सिलाई लगानी है ऊपर वाले हिस्से में, क्योंकि नीचे वाला हिस्से के लिए तो हमने इसको पहले बाद में काटा था, तो उसमें तो कोई चीज़ थी नहीं ज़्यादा नापने वाली, तो लेकिन इसमें ऊपर वाले हिस्से में बिल्कुल परफेक्ट है, तो इसीलिए हमें पाइपिंग लगाते हुए इसको पहले नहीं, पहले आपको आलपिन से सेट करना है, फिर आपको पाइपिंग लगाते हुए सिलाई लगा देनी है। अब देखिए ऊपर की साइड में फोल्ड करते हुए मैं इस पाइपिंग को सेट कर दूंगी। तो इस तरीके से हमारे मल्टीपर्पज बड़े साइज का ऑर्गेनाइजर रेडी हो जाएगा। तो ये मैंने मल्टीपर्पज़ के लिए ही बनाया है। आप इसे पेटीकोट किट की तरह भी यूज़ कर सकते हो। तो देखिए इस तरीके से ये हमारे हो चुकी है रेडी किट। अभी आप, अभी हमें इसमें ऊपर से हैंडल और लगाना है। आप साइड से, दोनों साइड से लगाना चाहो तो दोनों साइड से लगा सकते हो, नहीं तो आप बीच में, आगे की साइड में बीच में भी लगा सकते हो। लेकिन मैं इसके ऊपर की साइड में हैंडल लगा दूँगी और ये बिल्कुल परफेक्ट आती है। अगर आप एक ही बार में नाप के ही चलोगे ना तो बिल्कुल परफेक्ट किट बनती है। अगर आप सोचो कि बाद में होगा तो देखा जाएगा, बाद में उधेड़ के कर लेंगे, लेकिन उसमें कितना टाइम लग जाता है ये आप सोच भी नहीं सकते। देखिए अंदर से बिल्कुल फिनिशिंग आई है क्योंकि हमने ऊपर से पाइपिंग लगाई हुई है, इसीलिए इसमें बिल्कुल भी कहीं से भी ये टेढ़ा मेढ़ा नहीं हो रहा है। आप देख सकते हो एक ही बार में परफेक्ट आ गया। क्योंकि कभी कभी क्या होता है, हम ऐसे ही सिलाई लगा देते हैं तो हमेशा ये टेढ़ा मेढ़ा हो ही जाता है। पहले मैं भी क्या करती थी, जब मुझ पर इतनी सिलाई नहीं आती थी तो मैं भी ऐसे ही पहले सिल देती थी और फिर <laughs> बाद में मैं सिलाई निकालती, मतलब बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें हो जाती थी। तो इसीलिए मैं आप लोग को पहले से ही सावधान कर रही हूँ, तो आप पहले से ही इसको नाप के चलना, चाहे <clears throat> आप बैग बना रहे हो चाहे कुछ भी चीज़ बना रहे हो। अब जो बचा हुआ पार्ट है उसको मैंने देखिए कट किया चार इंच चौड़ाई में, और इसकी जो लंबाई थी सवा नौ इंच की थी वो मैंने ले ली। अब इस तरीके से फोल्ड करते हुए हम इसको हैंडल के रूप में सेट कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से मैं चारों तरफ से इसको फोल्ड करूंगी पहले से ही, ताकि हमें उसमें लगाते वक्त इसे फोल्ड ना करना पड़े। तो देखिए इस तरीके से मैंने इस हैंडल को बना के रेडी कर लिया है, चारों तरफ से अंदर की साइड में फोल्ड करते हुए सिलाई लगा दी है। अब इसमें हम बीच सेंटर में निशान लगा रहे हैं, जहाँ जहाँ जितनी दूरी पर आपको लगाना हो उतनी दूरी पर आप लगा सकते हो। मैं तो इसके ऊपर लगा रही हूँ, लेकिन आप साइड में भी लगा सकते हो या फिर जो फ्रंट वाला हिस्सा है वहाँ पे भी इस हैंडल को लगा सकते हो। जैसे भी आप अपने अकॉर्डिंग लगाना चाहो वैसे आप लगा सकते हो। तो देखिए मैंने इस हैंडल को लगा दिया इस तरीके से। आप इसे पकड़ के जैसे भी कहीं से भी उतार सकते हो अगर ऊपर रखा है तो। और गाइस ये वाला आइडिया आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। बहुत ही परफेक्ट साइज की हमारी किट बन के रेडी हुई है। अब चलिए दूसरा आइडिया है हमारा ये। तो सबसे पहले इसके लिए मैंने अखबार लिया है। तो इसकी जो चौड़ाई है वो तेरह इंच की है, लंबाई है अट्ठारह इंच की। अठारह बाई तेरह इंच का ये पीस हमने लिया है अखबार का। अब हम इसमें सेप देंगे क्योंकि हम इसको बनाने वाले हैं ब्लाउज की किट। इस तरीके से मैंने इसमें सेप दी है करीब सवा छह इंच की सी, अंदाजे से दी है वैसे तो चौड़ाई में चार इंच की है। इसको मैंने कट कर दिया है इस तरीके से। इसके लिए फॉर्म अस्तर जो भी आपको प्लास्टिक बोरी वगैरह जो भी लगाना है तो मैंने वो लगा लिया है। देखिए फॉर्म, प्लास्टिक बोरी और अस्तर नीचे की साइड में।
और इस अखबार को रखते हुए दो पीसों को मैंने रेडी कर लिया है बिल्कुल सेम साइज़ में। तो देखिए सेम साइज़ में रेडी करने के बाद में अब हमें इसके चारों तरफ़ से इसको पहले नापना है। तो देखिए यहाँ से हम पहले नापेंगे, अच्छी तरीके से आपको नापना है, नहीं तो आपकी जो पट्टी है छोटी या बड़ी हो जाएगी। तो 58 इंच की ये चारों तरफ़ से आ रही है। तो ये देखिए मैंने एक पट्टी रेडी कर ली है इसके लिए। और इसकी जो चौड़ाई है वो आठ इंच की ली है मैंने, और इसकी जो लंबाई है वो देखिए कितनी ली है, सिक्सटी इंच की ले ली है पूरी। तो एक दो इंच एक्स्ट्रा है, जो भी एक्स्ट्रा होगा वो बाद में हम कट कर देंगे। अब इसमें भी हम देखिए यहाँ से दो इंच करीब छोड़ते हुए चारों तरफ़ से निशान सिलाई लगा देंगे। इसके लिए हम पहले पाइपिंग कट कर लेंगे करीब डेढ़ इंच चौड़ी, और ये मैंने पाइपिंगों को ज्वाइंट कर लिया है आपस में। ज्वाइंट करने के बाद में अब जो हमारी पतली वाली पट्टी है और ये जो चौड़ा वाला हिस्सा है उसको हम पकड़ेंगे। दो इंच छोड़ते हुए आपको कोने से, जो हमारा कोना है दोनों का ही, उससे हमें दो इंच करीब छोड़ते हुए, क्योंकि हमें इसमें जॉइंट लगा, सिलाई लगानी है साइड में, इसीलिए मैं पहले सिलाई इसीलिए नहीं लगाती हूँ क्योंकि हमें फिर बार बार पर नापना पड़ता है और बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इससे तो अच्छा हम बाद में ही कर लें। तो देखिए दोनों तरफ़ से मैंने दो दो इंच करीब रोक लिया, एक तरफ़ से तो छोड़ दिया था और एक तरफ़ से पहले ही मैंने सिलाई को रोक लिया है। <clears throat> अब जो भी एक्स्ट्रा है दोनों तरफ़ से देखिए दो दो इंच ही बराबर आया, क्योंकि मैंने सिक्सटी इंच लिया था और फिफ्टी एट इंच चाहिए था तो दो इंच ही आया है एक्स्ट्रा वैसे तो, लेकिन फिर भी कोई दिक्कत नहीं हुई ऐसे करके, नहीं तो हमें एक एक चीज़ नाप के करनी पड़ती, पहले आलपिन से सेट करो, फिर ये करो, फिर वो करो, और हम डायरेक्ट सिलाई लगा देते हैं, कोई ना कोई पार्ट छोटा या बड़ा हो ही जाता है, तो इसीलिए फिर मैं कट पहले करती नहीं हूँ या फिर आलपिन से सेट करके ही करती हूँ। तो इसको अब हमें इस तरीके से सीधा कर लेना। हमने सिलाई तो लगा दी है और जो भी बचा हुआ पार्ट है हमने जो छोड़ा हुआ था उसमें हमें अब बाकी में भी पाइपिंग को साथ में सेट करते हुए और सिलाई लगा देनी है। तो हमारी इस तरीके से साथ में पाइपिंग भी लग जाती है और सिलाई भी लग जाती है और फिनिशिंग भी आती है अगर आप पाइपिंग लगाते हो तो। तो देखिए अंदर से बिल्कुल फिनिशिंग आएगी अगर आप पाइपिंग से इसको सेट कर दोगे तो। ऐसे फोल्ड करते हुए फिर से हम इसमें सिलाई लगा देंगे। तो देखिए पाइपिंग को मैं फोल्ड करते हुए इस तरीके से सिलाई लगा दी, बिल्कुल देखिए परफेक्ट बनी हुई है। अब चलिए ऊपर वाला हिस्सा भी हम रेडी कर लेते हैं। तो उसके लिए हमने पहले सबसे पहले चैन ले ली। चैन को हमें ऊपर वाले हिस्से में या फिर मतलब कोई भी हिस्से में आप लगा सकते हो, या फिर जो नीचे वाला हिस्सा है उसमें या ऊपर वाले में। अब देखिए चैन हमने ली और इसमें हम केवल जो चौड़ा वाला हिस्सा है उसको छोड़ते हुए लगाएँगे बाकी की तीनों साइड में। अब साथ में मैं पाइपिंग भी अटैच कर रही हूँ इसके, ताकि इसमें से जो धागे वगैरह हैं वो न निकलें, नहीं तो साड़ी का कपड़ा है, धागे वगैरह निकलेंगे, हम पाइपिंग नहीं लगाएंगे, तो इसीलिए मैंने साथ में पाइपिंग लगाई है इसके चैन के साथ में। अब देखिए इस तरीके से मैंने इसको कर दिया है सेट, चैन को और पाइपिंग को केवल एक तरफ से छोड़ा हुआ है, आपको दिख गया होगा। अब इसमें हम परफेक्ट निशान लगाएंगे पहले, तो ये सबसे ज़्यादा मेन काम है पहले आपका। तो आपको पहले इसकी किनारियों को देखना है और फिर आपको परफेक्ट इसको निशान लगाते हुए आलपिन से सेट करना है चारों तरफ से। अगर आप सेट नहीं करोगे तो फिर वही सिस्टम है ना, टेढ़ा पेड़ा हो गया तो फिर से आपको सिलाई निकालनी पड़ेगी। अब देखिए मैंने इस तरीके से चारों तरफ से इसको पहले सेट कर दिया है आलपिन की सहायता से। अब चलिए अब हम इसमें पहले सिलाई लगाएंगे। पहले मैं इसमें तीनों साइड में सिलाई लगाऊंगी। तो इस तरीके से पाइपिंग को अटैच करते हुए फिर से मैंने सिलाई लगा दिया तीनों साइड में, पीछे की साइड में अब अभी हम बाद में लगाएंगे। तो इसको फोल्ड करते हुए इस तरीके से फिर से हमने सिलाई लगा दी है पाइपिंग पे। अब जो पीछे वाला हिस्सा है और इसको हम सेट करते हुए पीछे वाले हिस्से में भी पाइपिंग लगाएंगे साथ में और सिलाई लगाएंगे। लेकिन आपको इससे पहले रनर का ध्यान रखना है, नहीं तो आपको सिलाई <laughs> निकालनी पड़ेगी, इसीलिए तो रनर हम हमेशा इसीलिए बाद में डालते हैं ताकि सिलाई बाद अच्छे से लग जाए, क्योंकि फिर बीच में अटकते हैं रनर, हमें आगे पीछे खिसकाने पड़ते हैं। अगर हम रनर को बाद में लगाते हैं तो अच्छे से फिनिशिंग से सिलाई भी लग जाती है। अब देखिए पीछे के हिस्से में भी हमें चैन वगैरह के कोनों को सेट करते हुए सीधी सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ से आपको कोनों को सेट करना है थोड़ा सा, क्योंकि हमने इसमें कोई भी पार्ट छोटा या बड़ा तो किया नहीं है। आप जैसे मैंने पहली वाली किट में लगाया वो मैंने थोड़ी सी डिफरेंट तरीके से बताई है और ये वाली थोड़ी डिफरेंट तरीके से बताई है, जो कि आप लोगों ने भी देखा है। तो आप किसी भी तरीके से दोनों ही किटों को रेडी कर सकते हो। उसमें मैंने पीछे के लिए अलग से पार्ट लिया था और आगे के लिए अलग से, लेकिन इसमें मैंने चारों तरफ के लिए बराबर पार्ट लिया है। और देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारी ये किट बन के रेडी हो गई है। और गाइज अगर आप लोग को हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करना। और मैंने डिफरेंट डिफरेंट तरीके से दोनों ही किट बनाना आप लोग के साथ शेयर किया है। आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।